ये गाइज असलाम वालेकुम वेल्कम बैक टु दी चैनल दिस समीर एंड वाचिंग एमस्क्यू व्लॉग सो गाइज हम लोग है अल एमन गोट फार्म पे हमारे साथ है एतशाम भाई और आज हम आए हैं इनके फार्म पर शूट करने कुछ सोजत के बक्रे है वो आज्मर ने कटे करते हैं या फिर इतशाम भाई का नंपर आपको स्कृन के ओंपर मिल चिंग सकते हैं एतशाम भाई अस्लाम हरे सब्सक्राणि अलेख नें अपना एक्जसेशन और आप हम के पड़ता है न यह चलिंग जाएंगा एंड प caffeine कोल में यह चलिदı टोटल साड़े चार पांच किलो मेटर पढगा टोलना के से ख़लिंग गाउं साड़े चार पांच किलो मेटर होता है उसको भी एसा है तो लोकेशन कर देंगे तो गोगल पर रिजिश्चर है अगर कोई अलमन गोट फाम डालेगा तो आज जाएगा अता है लेकिन थोड़ा पुझाते तो उससे वहतर है कि मुझे अगर वाट्सअप कर दे तो डारेक्ट करें लोकेशन बेद देंगा ठीक है पर्फेक्ट इस वीडियो के अंदर हम लोग सोजद के बखरे दिखाने वाले जी सोजद है और फिर उसके बाद में कुछ बड़े बखरे अपने अंडूल शुरू करेंगे तो अभी सेलिंग शुरू नहीं थी आपकी ठीक है तो बखरे कब आया अपने बस बखरे अपने बस आके एक तकरीबन देड़ अफ्ते के उपर हो गया देड़ हफ्ते मतला बखरों को आपने लाया उनको भी सेट कर रहे हो सेट है समीर भाई अब कल से मैं आपको पहार निकाल कर दिखाएंगे बखरे यह देखो माशाला वाह यह देखेंगे इनको आपने सेक्रिकेट किया हुआ है कि वेट अच्छा जैसे आये थे वैसे आपने बाड़े में रखे इनको सेट कर दिए चलेगा साहिए सो टोटल एक सो तीन बखरे हैं यह एक सो तीन बखरों का पूरा लोट है साहिए शालो इनको वापस अंजर डालते हैं दूसरे बखरे निकल वा लेते हैं यह क्या वेट से क्या वेट तक की बखरे है अपने पास बखरों को बस निलाना ही बाकिये लेकिन यहां का मौसम अब इतना अच्छा नहीं है उस वज़ए निलाने में कोई हर्ज मुझे मैं अभी निला दू हू भी निला दूँ मिंदाने बखरे कितना दज़श बखरे बिस बखरे करेके भी निला दूँ मिला दे कि एंड कस्टमर है न जो लेके जाएगा वह तकलीफ में आ चाहते हैं के बखरे जो मैक्जिमम्न कि ते दाथ तक के बच्चे इसके इसके इंदर ठीक है चलो अंदर डाल दू दूसरा लौट निका लेंगे अमज़ाद इनकी तैयारी आप देखे फूर्ती आप देखे माशाला सारे बखरे आके यहाँ पर सेट करके इनको फीड पर अभी कल ही लिया गया आठ दस तारीक इस्टेम में शूट कर रहा हूं और बखरे अलम्दुल्ला नव तारीक से इनको फीड देना शुरू किया भाई अभी गर पर रखने की जगा नहीं है तो क्या पलाई लेंगे जो आमिल सब जगा पर चल रहा है स्वरूपय डेली का साहिए तो ऐसा लेंगे माशालला बखरे कुपसूरत है यह ब्राउन वाला तो देखो चमकदार है माशालला हा यह तो ब्लोस बखरे आप देखे खाली वैसा इतना ज्यादा ज्यादा नहीं दिख रहे हैं उचल कुद वाले बखरे माशालला माशालला और यह पिछा रहे हैं यह बहुत अच्छे यह पूरे टोटल 130 130 बखरे है हम लोग एक एक लॉट आपको दिखा रहे ताकर आपको अंदासा लगे आप लोग इसको देखकर स्क्र सब्सक्राइब करेंगे तो बहुत बैतर है आप से फ्राइडे सेटेटे संडे तीन दिन आईए मैं या तो फिर फैजान यहां पर दो जान हम लोग में से कोई ना कोई मिलेगा तो आप लोग ज्यादा तर इदर आ जाए क्योंकि हम लोग जो रेट देने वाले हैं यह करके दिखाते हैं लोगों को खाली अंदाजा लग जाएगा कि बखरे किस टाइप के हैं ठीक है चलो माशाला तीसरा नंबर बाड़ा वाह यह देखे क्या बाद है बहुत अच्छे बहुत अच्छे इसमें अभी वेट को लेकर कुछ भी सेक्रिकेशन नहीं किया गया है आ और जो भी वेट का एडिया होगा वह हम लोग वीडियो के आखिर में देंगे और प्राइस जो भी होगा वह वेट के इसाब से होगा या ना इंशाला वाह यह देखो बखरों के खूर वूर सब कट हो चुके है एकदम सेट हो चुके बखरे अल्रेडी सामने से माशाला बाई बखरों को इदर लो ना यह देखो खाली आप बखरों की फूर्ती देखो माशाला यह होती है अच्छे बखरों की सेट बखरों की निशानी माशाला इन्होंने लाकर बखरों को यहाँ पर सेट कर दिया है और अभी यह वीडियो जिस दिन लाइव होगी उस यूनिक कलर है इसमें अबलग कलर के भी बहुत अच्छे बखरे हैं सो गाइस जो बखरे आपको सामने यह देखो यह वाला बखरा देखो आप यह पैर ऐसे रख रहा है इसमें कोई फॉल्ट नहीं है इसका खूर कटे हैं थोड़ा सा खूर नरम होगे होगा तो शाय से वह ऐ देखे एक और लौट छोटे बड़े सब बखरे मिक्स मिलेंगे आपको आना है अपनी पसंद का बखरा देखना है काटे पे डालना है और काटे का जो रेट होगा वह सबसे पिमिंट करना है और बखरा अपना या तो यहां पर रख सकते हो या तो फिर आप यहां से लेकर भी जा सकते हो कलर पैटन दिखो इस बखरे का मुंडे का माशाला यह देखे इसमें काफी कलर वाले बखरे हैं अबलक अबलक कलर के अंदर और चोटे बड़े बखरे तो सभी के अंदर मिक्स है अलम्दुलिल्ला सही है एक राउंड और दिखाएंगे हम लोग बखरे भार अब जैसे यह लौट अपन दो वीडियो बना रहे बाई यह लौट जैसे इंशालला जल सी जल खतम हो जाता है तो दूसरा कुछ आने वाला है कल मंडे के दिन में फिर इंशालला आजाएगा लौट आने वाला है कि जब तर महलब यह से वीडियो कल जाएगी और इसका सेल चालूएगा तो पीछे गाड़ी और आजाएगी तो उसको भी इसी तरीके से सेट वेट करके बेचेंगे पर सही है काम सोटा करते है लेकिन समीर बाई ऐसे ही काम करते है बैस्त है लोगों को तकलिफ नियोगी बैस्त है माशालला सही है एक लौट और दिखाएगे इसके पर फिर उसके बाद एक लास्ट और मैंना दो लौट और बचे ठीक है माशालला बहुत अच्छे गुलाबी और जैसे जो भी बखरें सब साथ में भाई आपने बखरों को गुलाबी में शॉटलिस नहीं किये और हाइट वालों को शॉटलिस नहीं किया उसका एडवांटे नहीं लेंगे माशालला यह देखेगा एक और लौट भार आगया यह है चोटा-चोटा लौट है लेकिन यह अगर कोई आएगा तो उसको अच्छी तरीके से लौट समझ में आएगा चोटे-चोटे लौट आपने करके से क्रिकिट किये हो ताके कोई आए तो हर बाड़े क अंदर जाके प्रॉपरली अपने पसंद का बखरा निकाल सकता है ज्यादा भीड करके कोई मतलब नहीं है यह देखो माशालला यह देखो बखरे देखो आप इसमें स्क्रीन शॉट वाट्सप कॉल वीडियो कॉल वीडियो वेट का कुछ भी नहीं मिलेगा क्योंकि रेट इंशालला अच्छा देने वाले हैं सो कोशिश करिए आप लोग यहां आके यहां यह सारी चीजों का भी बहुत सारी वीव बहुत अच्छा होता है यह सब जो जगा होती मुंबई के आउट्सकर्च में इतने अच्छे जो गाउं है कहां देखने को मिलते माशालला और मौ जाएं गें अच्छे लोगों को आके सारी चीजों का मजा लेना जा अलग होता है और यह साल में की बार आता है यह मौसम आके देख लो लोग सबकुछ देते यह समीर पाई यह यह बैटे बैटे सर चर्वीस देते स्लिए इस बीच दिन बोलते कस्टमरका हमारे लिए किस्टमर को भी थोड़ा फ्लेक्जिबल होना चीए सही है यह एक लॉट और है इनको भी देख लो आप लोग और फिर इसके बाद हम लोग दुसरे बखरे दिखाएंगे इन्शालला ठीक है यह देखो माशालला बखरे सब एक से बढ़ करेंगा बाई कॉलिटी वाइज बहुत अच्छे बखरे है अपनी चीज़ है ने ने मैं तो देख रहा हूँ मेरको तो अच्छी ज़िए और जो लेके जाता है बस उसको पसंद आनी जी लेकिन मैं बोलता हूँ बखरो ने जो ए यारी बहुत अच्छी लिए बखरो ने बखरे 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 बहुत अच्छे बाई माशाला माशाला और इसमें ढूनोगे तो एक से नगीने भी पाजाओगे जिसकी जिसी नदर हाँ दो दार से चे दार तक के बखरे इसके अंदर ठीक है और मैं समझता हूँ जो यह सब गुलाब जामून आइडव है माशाला क्या बात है वाँ यह जो लॉट अपने दिखा ले यह वाला भी उसी में का लॉट है उसी में कई है उसी में कई है तो यह कैसा है नहीं क्या मानुवा लड़केगा उसने नौदाज बखरे साफ किया निला दिया क्या अच्छा थोड यह पूरे लॉट के अंदर जो भी बखरे अपने देखे सब इसी तरीके के आप भी इनको बखरे को निला लोगे ले जाकर तो बखरे इसी तयार हो जाए और इंशाल्ला अगर बखरे यहां रहे तो उसकता है आखरी आखरी डैम पर आपको निला जुला के साफ सुत्रे कर कर सब्कूर देखो यह वक्रे में से मैंने एक दो दानत देखने का मेरें देखो देखो दिखाओ इसके दाथ दिखाओ यह है आड डात का पूरा ठीक है यह निए चे दाट ठीक है मतलब यह बखरो के बड़े डाद ज्यादा है किसमें भी कुछ निकल लाएगा चानस वाल ये चार दात माशाला चीज देगो चार दात पे लाव भाई वो मुंडा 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 ब्राउन औन वाइट कॉलिटी देगो माशाला चार दात पे माशाला ठीक है समझ गया है तो यह सारे बकरे है तोटल एक सो तीन बकरे अपने दिखा दिये ठीक है और अभी इसमें से कोई भी स्क्रीन शॉट वीडियो कॉलिंग वगरा नहीं आपको बेटर है कि आप लोग यहां आ जाए काटा यहां पर है जो पसंद आ रहा है बकरा काटे पर डाले और जो भी रेट आप पेमिंट करें और ले जाए अब बात करते हैं में मुद्देगी पेमिंट की क्या पेमिंट क्या हम लोग जो है अमांट इसका रख रहे है इसके अंदर कैसा है ना समीर भाई 60 kg के 60 kg तक जो भी बकरा है ना इंशाल्ला हो अपनों लोग 550 से देंगे और जो 60 के अबाओ है तो वो 590 से देंगे 60 kg 560 550 50 60 भी निफाइफिफिटी अभी चौथा लगा है माशा आलला खुबशूरत बकरा देखो माशा आलला सो जैसे वापस एक बर बताओ 60 kg तक का जो भी बकरा है ना 550 550 ओके और 60 के अबाओ जो भी वो 590 फाइनटी नेगोशेट करेंगे उसके काम करेंगे ना 590 नेगोशेट करने का नहीं रखते पूलों फाइटी में चल्ला और 550 वाले को 550 वाला वही रहेगा समीर कुछ तो करना पड़ेगा समीर नहीं जमता आपको खुद को मालूम है वो तो मेरे को मालूम है मैं एक नहीं एक हजार बकरे आथ दिन बर में देख चुका हो लेकिन कहने का मतलब कैसा है कि लोगों को नहीं समझ 60 kg तक कि बखरे का रखा हुआ है और साड़े 560 kg अब जो भी बखरे होंगे वो 580 रुपीस का रेट आप में रखा हुआ है माशाला हां 580 में आपको नेगोशेट नहीं करना है ठीक है क्योंकि 550 में मैंने लड़के करवा लिया 580 में आप थोड़ा सा गुंजाइश कर लेन ठीक है तो यह वीडियो क्लोज कर दें नंबर में स्कीन के ओपर अलतमश बाइका दे दूँगा इंशाला है ना मैं बोल भी देता हुआ शॉरी एथे शाम बाईका नंबर में स्कीन के ओपर देदूँगा आप नंबर एक बार बोल भी दीजी यह नंबर है 7666252203 है यह आप मुझे वाटसप भी कर देना दोनों और इंशाला फिर में ये नंबर स्कीन के ओपर भी डाल दूँगा जो कोई भी इंटरस्टेड हो यहाँ आओ देखो पसंद करो उसके बास तोदा करो काटा यहाँ पर है बकरे कोई भी बाड़े में से आप निकालो काटा जो उसके हिसाब से पेमेंट करना पड़ेगा ठीक है मिलते आप से अगले व्लॉग में जबते के लिए गुडबाई टेक कैर अला अफिस